नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जो बत्तीस हज़ार पदों के ऊपर ग्रुप सी की भर्तियों के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट यानी कि सीईटी मेंस एग्जाम लिया जाएगा, वो 21 जून से शुरू होगा। और महत्वपूर्ण बात यह है कि चौंसठ ग्रुप बनाए गए थे टोटल, जिसमें से 60 ग्रुप के जो एग्ज़ाम सेंटर हैं वो घोषित कर दिए गए हैं। इसके अलावा ग्रुप डी सीईटी देने वालों के लिए भी महाधमाका हम कह सकते हैं साथियों। चेयरमैन साहब का ये बड़ा फैसला आपके लिए बहुत ही उपयोगी रहने वाला है और इस फैसले को देखकर आप भी चेयरमैन साहब का धन्यवाद करने से नहीं रुक सकेंगे, क्योंकि साथियों ये डिसीजन ही ऐसा लिया गया है जिससे कि ग्रुप डी वालों को लिए भी बड़ी खुशखबरी हम कह सकते हैं। सीईटी क्वालिफाई को क्या सूचना दी जाएगी, पूरी इन्फॉर्मेशन विस्तार से इस वीडियो में बताई जाएगी। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले साथियों। चलिए अब देख लेते हैं महत्वपूर्ण अपडेट। ये देखिए साथियों, बत्तीस हज़ार पदों पर ग्रुप सी की भर्तियों के लिए टेस्ट यानी कि सीईटी मेंस एग्जाम, साठ ग्रुप के पंचकुला में ही परीक्षा केंद्र बनाने की तैयारी, यानी कि साथियों चौंसठ में से साठ ग्रुप के एग्जाम पंचकुला में ही कराए जाएंगे, ऐसी तैयारी एसएससी कर रहा है। आप साथियों विस्तार से पढ़िएगा खबर। आयोग ने चौंसठ ग्रुप बनाए हैं, इनमें से साठ ग्रुपों के स्क्रीनिंग टेस्ट पंचकुला में ही कराए जाने की तैयारी है, क्योंकि इन ग्रुपों में परीक्षा देने वालों की संख्या कम रहेगी। जबकि जो साथियों मेन ग्रुप है बारहवीं और ग्रेजुएशन का, उसमें परीक्षा देने वालों की संख्या पंद्रह हज़ार से अधिक होगी, इसलिए उनकी जो परीक्षा है वो कुरुक्षेत्र और करनाल में आयोजित की जाएगी। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह जी खदरी ने बताया कि कई तकनीकी पदों जैसे MPHW, dental, staff nurse, lab attendant आदि की पोस्ट ऐसी हैं जिनकी परीक्षा एक ही सेंटर पर ली जा सकेंगी। साथियों इतने ही कैंडिडेट है कि एक सेंटर पर इनकी एग्जाम करवाया जा सकेगा। ग्रुप सत्रह में अलग अलग बारह कोच के पद हैं, इनकी परीक्षा भी एक ही शिफ्ट में हो सकेगी। यदि कोई युवा दो कोच के लिए अप्लाई कर चुका है तो उसके लिए दूसरी शिफ्ट में परीक्षा करवानी होगी। इसके अलावा साथियों CET qualify group C screening के लिए जो भी युवा क्वालिफाई करेंगे यानी कि चार गुना में आएंगे, उनको बताया जाएगा कि वे किस ग्रुप में और उनका परीक्षा केंद्र कहाँ है। इसके बाद वे अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। यह प्रक्रिया जल्द ही पूरी कर ली जाएगी। परीक्षा का पूरा शेड्यूल तैयार किया जा रहा है, इसके लिए एजेंसी को कहा गया है। साथियों जल्दी आपको ऑफिशियल एग्जाम डेट देखने को मिलेगी।
अब साथियों, ग्रुप डी का जो मुद्दा आया है वो देखिए। आयोग के चेयरमैन भोपाल सिंह जी खत्री के अनुसार जिन युवाओं ने ग्रुप सी के लिए आवेदन किया है और वे भर्ती प्रक्रिया में शामिल हैं, इनमें से बड़ी संख्या में ऐसे युवा भी हैं जिन्होंने ग्रुप डी के लिए भी आवेदन किया है। तो साथियों, ये बात भी सही है कि ग्रुप सी के लिए जो सीईटी मेंस एग्जाम देने वाले हैं वे युवा ग्रुप डी के लिए भी आवेदन कर चुके हैं। जिन युवाओं को ग्रुप सी की नौकरी मिल जाएगी, यानी कि ग्रुप सी की नौकरी मिलने के तुरंत बाद उनका नाम ग्रुप डी की परीक्षा से डिलीट कर दिया जाएगा। ग्रुप डी के एग्ज़ाम से ही डिलीट कर दिया जाएगा साथियों। वो आगे ना तो डीवी के लिए बुलाए जाएंगे, ना ही आगे फाइनल रिजल्ट में उनका नाम आएगा। तो ये एक अच्छा प्रोसेस कह सकते हैं साथियों, क्योंकि जो कैंडिडेट ग्रुप सी में सेलेक्ट हो गया है वो प्रमोशन के लिए या फिर अपनी जो टैलेंट दिखाकर आगे तो बढ़ सकता है साथियों, पीछे कोई भी नहीं आना चाहेगा। ग्रुप सी वाला कैंडिडेट ग्रुप डी में नहीं आना चाहेगा, लेकिन उस कैंडिडेट का नाम चलता रहता है। इसके कारण से कई योग्य कैंडिडेट रह जाते हैं और वो सीटें भी खाली रह जाती हैं। अब साथियों, उनका नाम ही डिलीट कर दिया जाएगा तो जो भी योग्य उम्मीदवार उनकी जगह कम नंबर वाले कैंडिडेट हैं उनको फाइनल रिजल्ट या फाइनल मेरिट लिस्ट में नंबर आ जाएगा। तो ये एसएससी और चेयरमैन साहब का हम बहुत बड़ा धन्यवाद करते हैं कि इतना बड़ा फैसला लिया गया है। ये डिलीट करने वाला फैसला है साथियों। आपको कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। पर्सनली रूप से मुझे ये अच्छा लगा है, तो आप भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताएं। ऐसे ही भर्तियों से रिलेटेड बेहतरीन अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।